राधे राधे मित्रों, कैसे हैं आप सभी? उम्मीद करता हूं अच्छे होंगे, स्वस्थ होंगे और मज़े में होंगे। मित्रों, आज का जो हमारा वीडियो है वो आपके लिए आवश्यक होने वाला है, क्योंकि आज हम लोग बात करने वाले हैं vashikaran के बारे में। अगर किसी भी व्यक्ति को आपको अपने वश में करना है, चाहे वह व्यक्ति आपके प्रेमी हो, प्रेमिका हो, पति हो, पत्नी हो या कोई भी व्यक्ति हो, अगर उसको अपने वश में करना है तो एक सामान्य टोटका है, उस टोटके के माध्यम से आपका vashikaran सफल हो जाएगा। तो अगर आप ये जानना चाहते हैं तो सबसे पहले वीडियो को लाइक कर दीजिए, चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिए और वीडियो के नीचे में आपको अपना नाम कमेंट कर देना है। उसके बाद वीडियो को बड़े ही ध्यान से सुनना है और वीडियो में जो विधि है उस विधि को आपको सही तरीके से आजमाना है, ताकि विधि करते वक्त आपसे गलती नहीं होनी चाहिए। तो आइए अब हम वीडियो की शुरुआत करते हैं। मित्रों, इस vashikaran को करने के लिए आपको एक पीला और ताज़ा नींबू चाहिए होगा, जिस नींबू के माध्यम से आपका vashikaran होगा। तो आपको एक ताज़ा नींबू लेना है जिसका रंग पीला होना चाहिए। उसके बाद क्या करना है, जिस व्यक्ति को अपने वश में करना है उसके नाम में जितना अक्षर है आपको उतने साबुत लौंग और एक काला चौकोर कपड़ा लेना है। ये तीनों सामग्री लेकर किसी एकांत जगह पर आपको चले जाना है जहां कोई व्यक्ति आपको नहीं देखे और एकांत में आप vashikaran कर सकें। और दोस्तों, एक बात का ध्यान रखना है, ये vashikaran जो है वो सूर्य अस्त के बाद यानी कि छः बजे के बाद ही आपको करना है, तभी ये vashikaran सफल होगा। उसके बाद क्या करना है कि आपको सबसे पहले एक मंत्र है, उस मंत्र को लाल अक्षर के स्याही से उस नींबू पर लिख देना है। पहले आप मंत्र को सुने। मंत्र है ओम छोंग छोंग वश्याकरणम छोंग छोंग नमः। इस मंत्र को उस नींबू पर आपको लिख देना है जिस नींबू से आपको vashikaran करना है। उसके बाद इसी मंत्र को पढ़ते हुए आपको नींबू में सारे साबुत लौंग को गाड़ देना है और जब नींबू में सारे लौंग गढ़ जाएं तो उसके बाद आपको नींबू को अपने हाथ में लेना है और फिर इसी मंत्र को आपको इक्यावन बार मंत्र का जप करना है। तो मंत्र को आप फिर सुने। मंत्र है ओम छोंग छोंग वश्याकरणम छोंग छोंग नमः। इस मंत्र का जप आपको इक्यावन बार करना है। उसके बाद क्या करना है कि जब मंत्र का जप सफल हो जाए तो उस नींबू को काले चौकोर कपड़े में आपको बांध देना है और उसकी एक पोटली बना लेनी है और जिस व्यक्ति को आपको अपने वश में करना है उस पोटली को उसके घर के अंदर आपको फेंक देना है और इस पोटली को फेंकते वक्त कोई व्यक्ति आपको न देखे, इस पर आपको ध्यान देना है। अगर आप ये सही तरीके से कर लेते हैं तो आपका टोटका मात्र आठ दिनों के भीतर सफल हो जाएगा और वो व्यक्ति आपके वश में होगा। मित्रों, अगर आपके मन में कोई प्रश्न हो, कोई सवाल हो तो कमेंट बॉक्स में कमेंट कीजिएगा, आपकी सहायता अवश्य की जाएगी। वैसे मुझे उम्मीद है अब तक आपने वीडियो को लाइक कर दिया होगा, चैनल को सब्सक्राइब कर दिया होगा और वीडियो को हर जगह शेयर कर देना है। तो हमारी आपकी मुलाकात एक नए वीडियो में होगी। धन्यवाद।